अब लड़ाई लड़ सकता है अब लॉकडाउन के समय में देश की आप सभी की ये सामुईता चरितार्थ होती नजर आ रही है साथियों आज जब देश के करोड़ों लोग घरों में हैं तब किसी को भी लग सकता है कि वो अकेला क्या करेगा कुछ लोग ये भी सोच रहे होंगे कि इतनी बड़ी लड़ाई को वो अकेले कैसे लड़ पाएंगे ये प्रश्ण भी मन में आते होंगे कि कितने दीन ऐसे और काटने पड़ेंगे साथियों ये लोग डाउन का समय जरूर है हम अपने अपने घरों में जरूर है लेकिन हम में से कोई अकेला नहीं है 130 करोड देश वास्वों की सामुईक शक्ति हर व्यक्ति के साथ है हर व्यक्ति का संबल है समय समय पर देश वास्वों की इस सामुईक शक्ति की विराड़ता इसकी भव्यता और इसकी दिव्यता की अनुभूति करना आवश्चक है साथियों हमारे यहां माना जाता है कि जनता जनारदन इस्वर का ही रूप होती है इसलिए जब देश इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहा हो तो ऐसी लड़ाई में बार बार जनता रुपी महाशक्ति का दिराड़ स्वरुप का साक्षात करते रहना चाहिए यह साक्षात कार हमें मनोबल देता है लक्ष देता है और उसकी प्राप्ति के लिए उर्जा भी देता है हमारा मार्ग और अधिक स्पष्ठ करता है साथियों कोरोना महामरी से फैले अंदकार के बीच हमें निरंतर प्रकाश की और जाना है जो इस कोरोना संकट से सबसे ज़्यादा प्रभावित है हमारे गरीब भाई बेहन उन्हें कोरोना संकट से पैदा हुई निरासा से आशा की तरफ ले जाना है इस कोरोना संकट से जो अंदकार और अनिस्चित्ता पैदा हुई है उसे समाप्त करके हमें उजाले और निस्चित्ता की तरफ बढ़ना है इस अंदकार मैं कोरोना संकट को पराजित करने के लिए हमें प्रकास के तेज को चारों दिशाओं में फैलाना है और इसलिए इस संडे पाँच एप्रिल को हम सब को मिलकर कोरोना के संकट के अंदकार को चुनोती देनी है उसे प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है इस पाँच प्रकाश की ताकत का परीचे कराना है